नमस्कार दोस्तों, very good morning to all of you. स्वागत है आप सारे लोगों का Adda247 के इस ऑफिशियल यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे आप सब लोगों का स्वागत है। एक बार फटाफट से देख लें कि हम लोग लाइव हो गए कि नहीं, है ना। Yes, we are live now. हम लोग लाइव हो चुके हैं यहाँ पे। So finally we are live now. और uh, यार बहुत सारी खुशियां, बहुत सारी खुशियों uh, का जो है वो एक uh, दिन है आज, है ना। आप सब लोगों को नए वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। Happy new year to all of you. और ईश्वर करे कि आप जितने भी यहाँ पे लोग कुछ ना कुछ एस्पिरेशन अपने मन में रख करके काम कर रहे हैं, उन सारे लोगों के एस्पिरेशंस, उन सारे लोगों के एक्सपेक्टेशंस जो है वो पूरे हो जाएं। यहाँ पे हमने अपने तरफ से भी कुछ रिजोल्यूशंस लिए हैं, वो मैं आप लोगों के साथ डिस्कस जरूर करूंगा कि मैं अपने लिए, मैंने खुद क्या रिजोल्यूशन लिया है अपने लिए और आपके लिए, वो भी मैं डिस्कस करूंगा, ठीक है। और आज फर्स्ट ऑफ जनवरी 2023 की बेहतरीन शुरुआत जो है आपको आरआरबी जब रिजल्ट्स के साथ भी आपको देखने को मिले। बहुत सारे लोग, कुछ लोगों का कॉल आया, ज्यादा नहीं, कुछ लोगों का कॉल आया, ठीक है, कुछ लोगों का कॉल मैं रिसीव नहीं कर पाया, तो उनका सिलेक्शन हो चुका है। कुछ लोग जो है वो जिस मतलब सिर्फ एक पॉइंट वन वाले से रह गए, पॉइंट वन वाले से उनका रिजर्व लिस्ट में हो चुका है। तो खैर काफी लोग जब वो मिक्स्ड रिएक्शन दे रहे थे, है ना, तो ठीक है, कभी-कभी चीजें होती हैं कि आपके लिए कुछ बेस्ट जब इंतजार कर रहा होता है, तो बस संयम लेने की जरूरत है, थोड़ा पेशेंटली काम करने की जरूरत है। और जितने भी लोग मुझे अभी यहाँ पे देख रहे हो सेशन में, ठीक है, आप सब लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया कि आप सब लोगों ने 2022 में मुझे मतलब क्या बोल सकता, एक्सेप्ट किया, मुझे बर्दाश्त किया, मेरे इतने ज्यादा डांटने के बावजूद, ठीक है, इतने ज्यादा आप सब लोगों को मैं डांटता था, फटकारता था पढ़ने के लिए, कभी-कभी गुस्से भी हम लोग हो जाते थे। तो एक हेल्दी रिलेशन, एक प्यारा सा मीठा सा एक रिलेशन था हमारे और आपके बीच। और आपके सपोर्ट, जितना भी आप लोगों ने मुझे सपोर्ट किया 2022 में, उन सब के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। और मैं उम्मीद करता हूं कि वो सपोर्ट दुगना होगा 2023 में, वो एफर्ट मेरे तरफ से भी दुगनी होगी 2023 में, वो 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 एक तरीके से शेयर जिसको हम लोग बोल सकते हैं, अपने इमोशंस, अपने फीलिंग्स, अपने हर एक चीज का, है ना, वो हम लोग जब 2023 में कोशिश करेंगे कि एक बिल्कुल ऑनेस्ट सारे का सारे एक रिलेशन हम लोग लग सकें और आपके बेहतरी के लिए जो है वो कोशिश करेंगे कि अच्छे से और अच्छे सेशन जो मैं लाने की कोशिश करूंगा। लेकिन आप ही याद रखिएगा तो कि 2023 में कुछ आप एक सोच के जरूर रखिए और टू डू लिस्ट जरूर बनाइएगा, क्योंकि मैंने भी अपना टू डू लिस्ट बना लिया है। और जैसे जैसे वो एक एक लिस्ट, एक एक लिस्ट में वो काम कंप्लीट होता जाएगा तो उसे टिक मार्क जरूर करेगा। ये कुछ तरीके होते हैं ना, ये कुछ डिसिप्लिन तरीके होते हैं। याद रखिएगा, जीवन अनुशासन से ही चलता है, डिसिप्लिन्ड तरीके से ही चलता है। अगर आप में डिसिप्लिन नहीं है तो फिर कुछ भी नहीं हो पाएगा, ये तो तय है दोस्तों, तो ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए vocab का तड़का स्टार्ट करते हैं। आज बहुत ही इंटरेस्टिंग तरीके से इमेज के सहारे, NMEMONICS, ट्रिक्स के सहारे आज हम लोग यहाँ पे कुछ वर्ड सीखने की कोशिश करेंगे, ठीक है। और शुरुआत करते हैं, एक कोशिश है, अगर आपको बेहतर लगे तो सेशन को लाइक जरूर करिएगा, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ चलते हैं और सबसे पहले सेशन की जो शुरुआत हम लोग यहाँ पे करने जा रहे हैं इस बात से कि 2023 की अब हम लोग शुरुआत कर रहे हैं, आप अपने करियर की शुरुआत कर रहे हैं, आप अपने प्रिपरेशन की शुरुआत कर रहे हैं। तो मैं हमेशा से आप सब लोगों को ये कहता आया हूं कि दोस्तों अगर आप यहाँ पे अब से शुरुआत कर रहे हो, चाहे आप 2022 के वो कैंडिडेट्स क्यों ना हो जिनका सिलेक्शन नहीं हुआ हो, या फिर आप फ्रेशर्स या बिगिनर्स क्यों ना हो, एक हैबिट अगर आप में नहीं है तो वो अब आप अपनी हैबिट में डेली के शेड्यूल में रूटीन में इंक्लूड कर लीजिए। वो ये है कि अब आपको हर दिन Adda247 के ऐप पे आना है और ऐप पे आने के बाद आपको हर दिन वहां पे अटेंड करने हैं, क्विज अटेंड करना है, मैथ्स, रीजनिंग, जीए और इंग्लिश, इन चारों सब्जेक्ट्स के क्विज आपको अटेंड करने हैं दोस्तों, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। पहली बात ये हो गई। दूसरी बात इंपॉर्टेंट ये है कि अब से जो Adda247 का जो चैनल है, ठीक है, उस पर आप कुछ फिक्स शेड्यूल बना लीजिए कि मैथ्स इस टाइम पे, रीजनिंग इस टाइम पर और इंग्लिश जो है इस टाइम पे मुझे आना है। और ज्यादा जो है वो यूट्यूब पे आने की जरूरत नहीं है, अपने आप यूट्यूब पे जो टाइम है ना, जो फ्री टाइम जो है ना, जो ऑन स्क्रीन टाइम है, उसको थोड़ा लिमिट करिए। लेकिन हमारे इस Adda247 चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, सारे के सारे लोग ध्यान रखिएगा। सेशन बढ़िया लगे तो प्लीज लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। आगे हम लोग बढ़ते हैं और ये है रिजोल्यूशन, जो मैं ये चाहता हूं कि एटलीस्ट आपने अपने लाइफ में बहुत सारे रिजोल्यूशन रख रखे होंगे रख रखे होंगे, लेकिन जो मैं ये चाहता हूं ना कि आप एटलीस्ट अपना नया साल इन जो है वो रिजोल्यूशन के साथ स्टार्ट करें। इस रिजोल्यूशन के साथ तीन बेहतरीन सलाह इससे आप स्टार्ट करें। पहला ये, सोचो मत, शुरुआत करो, है ना। इनफैक्ट मैं इसमें एक वर्ड और ऐड कर दूंगा, ज्यादा मत सोचो, शुरुआत करो। हम लोग बहुत ज्यादा सोचते हैं और ये बहुत ज्यादा सोचना जो है ना वो ओवर थिंकिंग बन जाता है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, ओवर थिंकिंग बन जाता है, इसलिए सोचना नहीं है, शुरुआत करना है, ठीक है। दूसरा, वादा मत करो, प्रॉमिस मत करो, उसको करके देखो, उसको साबित करना है आपको। प्रॉमिस मत करो, साबित करो, है ना, कि हाँ भाई हम ऐसा कर देंगे, वैसा कर देंगे, वैसा कर देंगे। प्रॉमिस करना ही नहीं कि ये पक्का ये करने ही वाले हैं, उसको कोशिश करो, ट्राई करो, उसको साबित करो। और तीसरी बात यह है, बताओ मत, करके दिखाओ। ये सबसे बड़ी बात है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, बताओ मत, ये करके दिखाना आप सब लोगों को, है ना। बहुत बार हम लोग जो है ना उलझ जाते हैं, हम ये करेंगे, हम वो करेंगे, हम ये करेंगे, वो करेंगे, finally we end up doing nothing, हम कुछ भी नहीं कर पाते। इसलिए बताइए कम। और एक आपको चौथा नंबर ऐड में कर देता हूं कि अपने सीक्रेट जो है ना अब इस साल ना बताएं, चाहे वो प्रिपरेशन के टर्म में हो, चाहे वो आपके रिलेशंस के टर्म में हो, चाहे आपके अपने फाइनेंस के टर्म में हो, चाहे कुछ भी टर्म में हो, अपने सीक्रेट्स किसी को भी नहीं बताने हैं, ये ध्यान में रखिएगा, किसी को भी नहीं बताना। आप ये मान करके चलिए, क्योंकि 2023 में मैं भी ये मान करके चल रहा हूं कि किसी से शेयर ही नहीं करनी है, ये बात ध्यान में रखिएगा, अपने सीक्रेट्स, ठीक है। काम करते जाना है, साबित करते हुए जाना है और शुरुआत करते हुए जानी है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ा जाए, चलिए स्टार्ट करते हैं। और ये डबल वैलिडिटी का ऑफर आप सब लोगों के लिए है दोस्तों, ध्यान में रखिएगा। ये कोड है Y194, जैसा मैंने आप सब लोगों से कहा था कि बिल्कुल एकदम ताबड़तोड़ तरीके से शुरुआत करनी है 2022 में। आपने बहुत बढ़िया जो है वो परफॉर्म किया था 2023 में। जितने भी लोग हैं, मैं चाहता हूं इस कोड को आप लोग इस्तेमाल करें। पहले दिन निराश नहीं करना है आप सब लोगों को। जितने भी लोग हैं, डबल वैरायटी चल रही है, वाई वन नाइन फोर ये कोड आप सब लोगों को इस्तेमाल करना है। bank महापैक यहाँ पे आप देख सकते हैं सिक्स प्लस सिक्स मंथ्स का, ट्वेल्व प्लस ट्वेल्व मंथ्स का bank महापैक विद बुक किट मैं जो आपको हमेशा सजेस्ट करता हूं, क्योंकि bank महापैक विद बुक किट में किताबें आ जाएंगी, प्लस उसके साथ साथ जितने भी आपके टेस्ट सीरीज है और प्लस जितने भी फाउंडेशन प्रो बैचेस है वो सब आ जाएंगे। जितने लोग यहाँ पे हैं जो कि bank पीओन क्लर्क को तो मतलब उसकी तैयारी तो कर ही रहे हैं, लेकिन साथ ही साथ अगर आप ये सोच रहे हैं कि मुझे SEBI, SIDBI, NABARD, RBI grade A, grade B है ना, एसओ, उन सब की एग्जाम देना, तो उनके लिए bank महापैक प्लस है। और बहुत सारे लोग SSC के भी यहाँ पे बैठे हुए हैं, तो SSC के लोग भी हैं, वो सारे के सारे इस कोड का इस्तेमाल कर सकते हैं। और 2023 याद रखिएगा आपके लिए अगर सिलेक्शन का ईयर होना चाहिए तो मेरे लिए इस कोड को भी जरूर इस्तेमाल करिएगा वाई वन नाइन फोर। और एकदम जबरदस्त तरीके से पढ़ाई वगैरह हम लोग ने, डबल वैलिडिटी है, तुरंत का तुरंत एनरोल करिएगा महापैक्स वगैरह, ठीक है। चलिए शुरुआत करते हैं। और आज का पहला वर्ड आप सब लोगों के लिए ये रहा। आज का पहला वर्ड है इनएविटेबल। आज का पहला वर्ड है इनएविटेबल। दोस्तों ध्यान से जरा सा देखो, इनएविटेबल इसका मतलब आपको क्या होता है? इम्पॉसिबल टू अवॉइड और to prevent, that can not be avoided और प्रिवेंटेड फ्रॉम हैपनिंग। इनएविटेबल इसका मतलब आपका होता है अनिवार्य, जो होगा ही होगा। और आप यहां पे देखें गीता का उपदेश दे रहे हैं श्री कृष्ण जी, है ना। वो क्या कह रहे हैं कि जो होना है वो होके ही रहेगा, जो होना है, something which is to happen it is inevitable, वो होना है वो होकर ही रहेगा। डेथ इज इनएविटेबल, डेथ अनिवार्य है, वो होकर ही रहेगा। ऐसा कोई मनुष्य नहीं है जो कि अमर हो गया है, ऐसा कोई है ही नहीं। डेथ इज इनएविटेबल, वो होकर ही रहेगा। और इसको अगर हम ट्रिक के तरीके से देखें तो आप क्या बोल सकते हो, इनएविटेबल, इसका मतलब क्या हो रहा है, इन एवरी टेबल। हर टेबल में आप देखो कि जब भी आप शादी वगैरह खाने जाते हो तो हर टेबल में नींबू और नमक आपको बगल में दिया हुआ रहता है। In every table, so something which is in every table, जो हर टेबल में है उसको हम बोल सकते हैं inevitable. Something which is in every table, अनिवार्य होता है ना, पानी, ठीक है, आपके प्लेट के पास पानी, थोड़ा सा नमक, थोड़ा सा नींबू, वो हर टेबल में आपको रहता है। सो दैट पानी, नमक एंड नींबू, it is present in every table, so it is inevitable. ठीक है, क्लियर हो गया, ठीक है, डन। इट इज इनएविटेबल, क्यों? इसलिए because it is present in every table, इसलिए इसको हम बोल सकते हैं इनएविटेबल। ठीक है, क्लियर हो गया, डन, इन एवरी टेबल। ठीक है, अगला वर्ड आप सब लोगों के सामने देखो लिखा हुआ है रीमिस। क्या लिखा हुआ है? रीमिस। इसका आ, क्या बोल सकते हो, देखो रीमिस, इसको अगर हम तोड़ें, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो गया, अरे यार फिर से मिस हो गया, फिर से मिस हो गया, रीमिस हो गया। तो अगर आप कोई भी चीज बार बार मिस कर रहे हैं, इसका मतलब आप क्या है, if you are remissing something it it means you are remiss, आप नेग्लिजेंट हैं, आप केयरलेस हैं। आपने देखा होगा बहुत बार हम लोग एक ही चीज को काफी मतलब काफी बार मिस कर देते हैं। क्यों? Because of our negligence, because of our carelessness, है ना। तो एक व्यक्ति जो बार बार रीमिस करता है किसी चीज को, वो क्या है? वो रिमिस है, वो नेग्लिजेंट है। आप देख सकते हो यहाँ पे बार बार मिस कर रहे हो, नेग्लिजेंट है, रीमिस कर रहे हो।
Getting my point? तो रीमिस की मीनिंग आपकी क्या हो सकती है? रीमिस का मतलब आपका होता है एक व्यक्ति जो बार बार किसी चीज को मिस करे, रीमिस करे, बार बार मिस करे, उसका आप बोल सकते हो रीमिस। उसका आप लोग क्या बोल सकते हो? उसको हम लोग बोल सकते हैं रीमिस। ध्यान रखिएगा, ठीक है, क्लियर हो गया। पहला वाला क्या था? इनएविटेबल, मतलब ऐसी कोई चीज जो हर एक टेबल में हो, it is present in every table, इसको बोलते हैं इनएविटेबल, मतलब अनिवार्य, हर एक चीज प्रेजेंट होती है हमेशा उसमें, हर टेबल में, ठीक है। रीमिस का मतलब क्या हो गया? रीमिस कौन बार बार मिस करता है? जो नेग्लिजेंट होता है, है ना, जो केयरलेस होता है, वही बार बार मिस करता है किसी भी एक चीज को, तो उसको बोलते हैं हम लोग रीमिस, ठीक है। अगला, ये बहुत ही बढ़िया वर्ड है, देखो क्या लिखा हुआ है, पैरामाउंट। पैरामाउंट का मतलब हम लोग क्या जानते हैं? बिल्कुल सर्वाधिक महत्वपूर्ण, सर्वाधिक महत्वपूर्ण पैरामाउंट। जैसे कि अगर 2023 में आप लोगों ने ये सोच के रखा है कि भाई हमें सिलेक्शन लेना है, तो उसके लिए जो पैरामाउंट चीज है वो क्या है? पैरामाउंट चीज, उसके लिए पैरामाउंट चीज है पेशेंस और हार्डवर्क। उसके लिए पैरामाउंट चीज है पेशेंस एंड हार्डवर्क, ठीक है। पैरामाउंट को कैसे हम लोग याद रखेंगे? पैरामाउंट को हम लोग कैसे याद रखेंगे? इसको हम लोग बोल सकते हैं पार अमाउंट। क्या लिखोगे? पार अमाउंट बोल सकते हो ना, पर अमाउंट। पर का मतलब होता है एकदम एकदम सबसे आगे, पर, ठीक है। पार बोलते हैं ना, ऑन पार, एट पार, मतलब बिल्कुल एकदम लेवल का, एकदम ऊपर का, ठीक है। So on par, at par, par का मतलब बिल्कुल ऊपर का, और अमाउंट का मतलब होता है सबसे अधिक अमाउंट या फिर डिजिट मात्रा में। तो सबसे अधिक मात्रा में जो होता है, इसका मतलब सबसे अधिक महत्वपूर्ण होता है। Something which is of highest amount is paramount, ठीक है। Something which is of highest amount is paramount, ठीक है, क्लियर हो गया। सो पैरामाउंट का मतलब क्या होता है? जो सबसे ज्यादा अमाउंट में हो उसको बोलते हैं पैरामाउंट, सर्वाधिक जो है वो इंपॉर्टेंट, ठीक है। अगला देखो, ये क्या लिखा हुआ है? जक्स्टापोज, है ना। जक्स्टापोज, जक्स्टापोज का आप लोग क्या बोल सकते हैं? पोज कर रहे हैं। जब भी आप पोज करते हैं, जब दो लोग पोज कर रहे होते हैं, जब दो लोग पोज कर रहे होते हैं, मान लो हम बोले कि चलो दो लोगों को हम मुझे फोटो लेना है, ठीक है, तो चलो दो लोग पोज करिए, तो जो दो लोग पोज कर रहे होते हैं वो सामने सामने बैठ के पोज कर रहे होते हैं। ऐसा तो नहीं कि एक कैमरे में अगर फोटो उठाना हो दो लोगों का तो हम लोग बोलते हैं चलिए पोज करिए, तो क्या करते हैं, एक वहां चला जाता है, एक वहां चला जाता है, ऐसा तो नहीं हो सकता ना, दोनों आसपास पोज कर रहे हो, है ना। तो जब दो लोग आसपास पोज कर रहे होते हैं तो उसको बोलते हैं जुक्स्टापोज। जब दो लोग करते हैं आसपास पोज तो उसको करते हैं जक्स्टापोज। जक्स्टापोज का मतलब होता है to place thing side by side, specially for comparison. मजा आ गया ना ये वाला, है ना। जक्स्टापोज का मतलब क्या होता है? जब दो चीजें या दो लोग एकदम आसपास करते हैं पोज तो उसे बोलते हैं जक्स्टापोज, मतलब एकदम आसपास रख करके उनको कंपेयर एंड कॉन्ट्रास्ट करना। जैसे कि अगर मैं बोलूं कि एक बात बताओ, arrange marriage is better than love marriage और love marriage is better than arrange marriage, which is your, uh, uh, which, which is your take, है ना। आप, आप इनमें से क्या बोलोगे? तो हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग अरेंज मैरिज और लव मैरिज को जक्स्टापोज कर रहे हैं, दोनों को साथ में पोज करके कंपेयर एंड कॉन्ट्रास्ट कर रहे हैं। तो जब साथ साथ आसपास रह करके करते हैं पोज तो वो बन जाता है जक्स्टापोज, ठीक है, क्लियर।
हैप्पी न्यू ईयर सभी को, राज शर्मा जी कर रहे हैं हैप्पी न्यू ईयर, आप सब लोगों को भी बहुत बहुत बधाइयां, ठीक है। अगला वर्ड चलते हैं, ये देखो लिखा हुआ इनकैपेसिटेटेड। देखो ये तो सीधा सीधी बात है, इनकैपेसिटेटेड का मतलब क्या हो गया, कुछ ऐसा लग रहा है ना, इनकैपेसिटेटेड मतलब कैपेसिटी नहीं है, इनकैपेसिटेटेड कुछ करने का कैपेसिटी नहीं है, उसको बोलते हैं इनकैपेसिटेटेड, है ना। जिसमें कुछ करने की कैपेसिटी नहीं है उसको बोलते हैं इनकैपेसिटेटेड। जैसे कि आगे हम बोले कि आप सर मेरी इंग्लिश बहुत वीक है, ठीक है, और अगर मैं चाहूं कि नोटिफिकेशन आने के बाद मैं शुरू करूं, अगर मैं नोटिफिकेशन आने के बाद शुरू करूं पढ़ाई, तो क्या मैं सिलेक्शन ले सकता हूं? तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि जाहिर सी बात है फिर कैपेसिटी नहीं हो पाएगी आपकी, क्योंकि अगर आपकी इंग्लिश वीक है तो आप एसबीआई पीओ या फिर इस जैसे बड़े एग्जामिनेशंस का अगर नोटिफिकेशन के बाद आप स्टार्ट करते हैं सिलेक्शन, आप स्टार्ट करते हैं प्रिपरेशन, तो कहां से होगा सिलेक्शन, नहीं हो पाएगा ना। तो इसका मतलब अगर आप में कुछ करने की नहीं है कैपेसिटी तो आप हो जाएंगे इनकैपेसिटेट, ठीक है। अगर आपके अंदर कुछ करने की नहीं है कैपेसिटी तो आप हो जाएंगे इनकैपेसिटेट, मतलब अनेबल टू एक्ट और अनेबल टू परफॉर्म, कुछ आप परफॉर्म नहीं कर पा रहे हैं, अक्षम बना देना, पंगु बना देना, उसको हम बोल सकते हैं इनकैपेसिटेट, नो कैपेसिटी टू एक्ट, ठीक है। अगला देखो क्या लिखा हुआ है, हैपहैज़र्ड। इसका बहुत ही बढ़िया सा एक प्यारा सा ट्रिक है इसका, है ना, बढ़िया ट्रिक है। एक सेकेंड, इसका जो है ना एक बहुत ही प्यारा सा और बढ़िया सा ट्रिक है हैफाजर्ड का, है ना। देखो टेबल है, टेबल के ऊपर चीजें बिल्कुल इधर उधर इधर उधर पड़ी हुई है ना, इधर उधर इधर उधर पड़ी हुई है, है ना। तो देखो इसका ट्रिक क्या है, इसका ट्रिक है जो सुयोजित नहीं है, जो बे, मतलब बेतरतीब है, अव्यवस्थित है, इसका मतलब है सब हैजर्ड, है ना। हैपहैज़र्ड का मतलब आप इसको क्या करो, यहां से चेंज कर दो, ठीक है। हैफ हैजर्ड, हैफाजर्ड है ना, तो इसको क्या करो, है हैजर्ड को अलग कर दो, तो इसका मतलब क्या होगा, एक आ गया हैप, दूसरा आ गया हैजर्ड, तो आप बोल सकते हो है हैजर्ड। हैजर्ड का मतलब आपको क्या होता है, सब कुछ मुश्किल, इधर उधर सब पड़ी हुई है, व्यवस्थित पड़ी हुई है, सब डेंजरस स्टेट में दिख रही है, उसको हम बोल सकते हैं हैपहैज़र्ड। तो कहीं अगर हैपहैज़र्ड की मीनिंग आपको नहीं पता तो इतना जान लो कि हैजर्ड इसमें मिला हुआ है, मतलब ये नेगेटिव सेंस का होगा। ये क्या है, नेगेटिव सेंस। और इसमें से हैप का मतलब क्या हो गया, है, तो है पी थोड़ा साइलेंट करके पढ़ो, मतलब आसपास है हैजर्ड, हैपहैज़र्ड का मतलब है हैजर्ड, क्या पढ़ोगे, है हैजर्ड। हैजर्ड का मतलब होता है काफी जोखिम से भरा हुआ, जो आ, मतलब कब मतलब चीजें इधर उधर अनऑर्गेनाइज्ड है, ठीक है, आपको चीजें जो है बिल्कुल व्यवस्थित नहीं है, मैनर्ड नहीं है, डेंजरस स्टेट में, उसको बोलते हैं हैजर्ड। तो है हैजर्ड, जो है हैजर्ड वो है हैपहैज़र्ड, जो है हैजर्ड वो है हैपहैज़र्ड।
ठीक है, क्लियर हो रहा है? ठीक है, तो अभी और इंटरेस्टिंग इमेज वाले आ रहे हैं, इमेज वाले आ रही है, ये तो शुरुआत है, ये तो जस्ट शुरुआत है। और अभी जो इमेज वाले हैं वो अभी मैं रखा हूं, इमेज वाले हम लोग क्लास में पढ़ेंगे। अगला ये देखो क्या लिखा हुआ है, इस तस्वीर को देख करके क्या लग रहा है? लाल, ब्लू कलर है ना, ऊपर से तुम्हारा वायलेट भी है, पिंक भी है, येलो भी है। इस तरीके का कोई अगर कोई ड्रेस पहन के आ जाए तो काफी भड़कीला लगता है ना, काफी भड़कीला लगता है ना। तो भड़कीला को हम लोग क्या बोलते हैं? गैरिश। आप क्या बोलोगे? अरे इसको अगर इस तरह से देखो तो आंखें हो जाएंगी, आप क्या बोलोगे? क्या है ये, है ना। तो इस तरीके से हम क्या बोलते हैं, मतलब बिल्कुल एकदम क्रूडली और एक्सेसिवली कलरफुल, उसको हम बोल सकते हैं गैरिश। भड़कीला काफी एकदम, बहुत ही चमकीला, भड़कीला और इसलिए अरुचिकर, उसको हम लोग क्या बोल सकते हैं? इश, आप बोल सकते हो। गैरिश का मतलब क्या होता है? इश, मतलब बहुत ज्यादा आपको अरुचिकर हो रहा है। आप ये इश क्या बोल सकते हो? इश क्या बोलते हैं? हाँ, वो एक अलग बात है, कोई गाना था इश, वो एक था शर्म के साथ, वो एक बहुत, तो वो नहीं कह रहे। अगर गैरिश की मीनिंग आपकी होगी कि अगर कोई भी चीज है ना बहुत ज्यादा भड़कीला चमकीला हो तो आपके मतलब थोड़ा सा जो मन में इमोशन आता है वो क्या आता है, वो थोड़ा सा अनप्लेजेंट आता है ना। सो समथिंग मतलब जो कि थोड़ा सा ही मतलब टाइप का हो, उसे आप लोग क्या बोल सकते हैं? गैरिश, जो चमकीला भड़कीला हो बहुत ज्यादा, that is garish. Excessively colourful है ना, कलरफुल लग रही है सर, कलरफुल लग तो रही है लेकिन अनप्लेजेंट लग रही है। क्या है ये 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 ये, ये वाला क्या है, ये टेढ़ा हो गया या करके, ये गुलाबी नीला हरा पीला अजीब लग रहा है, तो इश, इश, कितना खराब लग रहा है, तो that is garish. ठीक है, अगला, अब ये देखो क्या है, मैच स्टिक्स, मैच स्टिक्स है ये, ये देखो ये सब क्या है, मैच स्टिक्स, दिया सलाई की वो जो स्टिक्स होती हैं, ठीक है, और ऊपर से उसमें हम पेट्रोल छिड़क रहे हैं, मतलब एक दिया सलाई है ना, अगर वो है तो वो पहले ही डेंजरस है, अब उसको हम क्या कर रहे हैं, उनको ऊपर और पेट्रोल छिड़क दे रहे हैं, तो हमने जो खराब चीज है उसको हम और क्या कर रहे हैं, खराब कर रहे हैं। एक्सासर्बेट, क्या बोल रहे हैं, एक्सासर्बेट, जिसका मतलब होता है मेक समथिंग वर्स, ठीक है, किसी भी चीज को बद से बदतर कर देना और खराब कर देना, इसको हम बोल सकते हैं एक्सासर्बेट, ठीक है, बिगाड़ देना, विशेषतः रोग या समस्या को। जैसे कि मान लेते हैं कि मुझे खांसी है, थोड़ी बहुत खांसी हो रही है, मैं एक कफ सिरप लाया बोल करके, और जैसे ही कफ सिरप को पिया वो और ज्यादा खांसी होने लगी, पूरी हालत खराब, सर और दर्द होकर के पूरा हालत खराब एकदम हो गया, नाक सब जैम हो गया। तो इसका मतलब that cough syrup exacerbated my disease, मतलब और चीजों को उसने खराब कर दिया। याद कैसे रखोगे, एक सरबेट है ना, एक सरबेट, आप क्या बोल सकते हो, एक्सासर्बेट, मतलब एक ने सबको कर दिया इरिटेट, है ना, अगर एक ने सबको कर दिया इरिटेट तो वो बन जाता है एक्सासर्बेट, अगर एक ने सबको कर दिया इरिटेट तो वो क्या बन जाएगा, एक्सासर्बेट। तो ये नेगेटिव सेंस में आएगा, ठीक है, एक ने सबको कर दिया इरिटेट तो वो क्या बन गया, एक्सासर्बेट। एक करे सबको इरिटेट तो वो बन गया एक्सासर्बेट, ठीक है।
क्लियर, डन। एक करे सबको इरिटेट, इसका मतलब वो हो गया एक्सासर्बेट। ठीक है, अगला, अब ये देखो क्या, ये बहुत ही बढ़िया सा है। आप यहां पे देख रहे हो कि यहां पे एक बूढ़े हैं, ठीक है, ये बूढ़े हैं और यहाँ पे ये एक और औरत आ जा रही है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि जाहिर सी बात है अपनी ना सोच करके वो दूसरों की मदद कर रहे हैं, अपनी ना सोच करके दूसरों की मदद कर रहे हैं। जो वर्ड है वो है अल्ट्रुइज्म। क्या है? अल्ट्रुइज्म। अल्ट्रुइज्म, अल्ट्रुइस्ट क्या होता है? इसका मतलब होता है जो दूसरों की मदद करता है, जो खुद से पहले, खुद भी प्रॉब्लम में है, है ना, लेकिन खुद प्रॉब्लम में होने के बावजूद जो दूसरों की मदद करता है उसको हम बोल सकते हैं अल्ट्रुइस्ट। ठीक है, fact of caring about the needs and happiness of other people more than your own. ठीक है, मतलब जो दूसरों की मदद करता है उसको बोलते हैं अल्ट्रुइस्ट। फिलांथ्रोपिस्ट आप लोग बोल सकते हो, फिलांथ्रोपिस्ट, है ना, अल्ट्रुइस्ट, फिलांथ्रोपिस्ट जो दूसरों की मदद करता है। ठीक है, अब इसमें देखो क्या लिखा हुआ है, अल्ट्रुइज्म, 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 यही है ना। तो इसको देखो तोड़ करके कैसा मस्त सा ट्रिक बनेगा जिनको पता नहीं है। यहाँ पे बहुत सारे SSC के लोग हैं, याद रखिएगा, ठीक है, बहुत सारे bank के भी लोग हैं, सब लोग याद रखना है, जैसे भी आप vocab याद रख सके, सबके लिए इंपॉर्टेंट है। अल्ट्रुइज्म, ये ट्रू है, ये बिल्कुल ट्रू है कि आई, मैं यू को आई से पहले रखता हूं, इसको मिलाओ, ये ट्रू है कि मैं यू को आई से पहले रखता हूं, बिल्कुल सही है ना, बढ़िया ट्रिक बन गया ना। अल्ट्रुइज्म, ये ट्रू बात है कि मैं यू को आई से पहले रखता हूं। तो अगर कोई यू को आई से पहले रखे, है ना, मतलब आपकी बात अगर मैं खुद से पहले सोचता हूं तो वो व्यक्ति क्या होता है, परोपकारी होता है ना। अगर कोई व्यक्ति यू के पहले आई को हमेशा रखे, यू के पहले हमेशा आई को रखे, सॉरी यू को हमेशा आई के पहले रखे, मतलब आई की बात बाद में कर रहे हैं, यू की बात पहले कर रहे हैं, ठीक है, तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि अपनी बात को छोड़ करके वो सबसे पहले किसकी बात कर रहा है, यू की बात कर रहा है। तो अगर आप औरों की बात करते हैं अपनी बात को छोड़ करके, तो इसका मतलब वो व्यक्ति क्या होता है, परोपकारी होता है। तो अल्ट्रुइज्म मतलब ये ट्रू है कि मैं यू को क्या करता हूं, आई से पहले रखता हूं, मैं यू को रखता हूं आई से पहले। तो जो भी यू को रखे आई से पहले वो है अल्ट्रुइज्म, वो क्या है, अल्ट्रुइस्ट। बढ़िया ना ये एक परोपकारी, ठीक है, परोपकारिता, ये ट्रू है कि I put you before I, ठीक है। ये देखो बढ़िया है, ये क्या है, कुछ लोग हैं यहां पे, ठीक। अब यहां पे कुछ लोग जो देखो, ये पोजीशन देखो, ये देखो, है ना, ये पोजीशन देख रहे हैं आप लोग सब, मतलब सब लोग ऐसे किए हुए हैं। इसका मतलब सब, मुझे लग रहा है एक टीम है और शायद सब टीम एक साथ जीती हुई है, सब टीम एक साथ जीत रही है, या फिर कुछ मान रही है कि हाँ भाई इस बार तो सब एक साथ होगा ही होगा, जबरदस्त होगा एक साथ, सब लोग एकदम आशावादी हैं कि कुछ पॉजिटिव चीज होके रहेगी यहाँ पे। तो सैंग्विन क्या है ये? सैंग्विन। सैंग्विन का मतलब क्या होता है? संग में विन करेंगे, ठीक है, सब लोग संग में करेंगे विन, उसको बोलते हैं सैंग्विन। तो अगर आप ये बात बोल रहे हो कि हम सब साथ में विन करेंगे, इसका मतलब आप में एक बहुत बड़ी पॉजिटिविटी है, है ना। आप अगर ये बात बोल रहे हो कि हम सब साथ में जीतेंगे, एक टीम लेकर चल रही है और हमारी जीत पूरे टीम की जीत होगी, आप लोग सब साथ में जीतेंगे, इसका मतलब आप काफी क्या है, पॉजिटिव है, आप बहुत ही पॉजिटिव है, बहुत ही ऑप्टिमिस्टिक है। तो जब जो करे संग में, जो करे बात संग में विन, जो करे बात संग में विन, वो है सैंग्विन। जो करे बात संग में विन, वो है सैंग्विन। मजा आ रहा है? जो करे बात संग में विन, वो है सैंग्विन। ठीक है, क्लियर? संग में विन, संग में विन करना है, साथ में जीतेंगे, साथ में विन करेंगे, यह है सैंग्विन। मैं सैंग्विन हूं, ठीक है, मैं सैंग्विन हूं, I am sanguine that we will संग में विन। ठीक है, मैं I am sanguine that we will संग में विन। ठीक, क्लियर हो गया? बढ़िया, याद रहा ये तरीका आप लोगों को? ठीक है, अब देखो कहीं ना कहीं से तो निकालना पड़ता है यार, है ना, ये सारी चीजें इतना आसान भी नहीं है। अगला, अब ये आ गया, देखो क्या है, सलमान खान भैया हमारे रो रहे हैं। किस वर्ड के लिए रो रहे हैं? देखो अबैश, है ना। अबैश को अगर हम लोग चेंज कर दें, अबैश को अगर हम लोग चेंज कर दें तो क्या आएगा? एब, है ना। एब का मतलब आपका होता है दूर, अवे जिसको बोलते हैं, अवे। तो एब और दूसरा आ गया ऐश, ठीक है, एब और ऐश दोनों को दूर कर दो, अबैश है ना, तो एब और ऐश हटा दो, ठीक है। जब सलमान खान हुए ऐश से एब, तो वो हो गए काफी अबैश, ठीक है। जब वो हुए एब, किससे? एब प्लस ऐश, जब वो ऐश से हो गए एब तो वो हो गए अबैश। अबैश का मतलब होता है बहुत ही एम्बैरेस, बहुत ही शर्मिंदा, है ना, बहुत ही शर्मिंदा हो गए, व्याकुलता से आप रोना धोना शुरू कर दिया आपने, बहुत ही शर्म से आपने रोना धोना शुरू कर दिया, ठीक है, उसको बोलते हैं अबैश। तो जब ऐश से हो गए एब तो हो गए अबैश। कैसा लगा ये बताओ? ये देखो, अब नहीं मिली ऐश तो हो गए अबैश, जब अब नहीं मिली ऐश तो हो गए अबैश। कैसा लग रहा है बताओ भाई?
देखो, हमेशा व्यक्ति के कोशिश को जरूर सहारिएगा, है ना। इसके आगे की जो स्लाइड्स अभी आपको मिलेंगे ना, मजा आ जाएगा, मजा आ जाएगा, ठीक है। तो हमेशा व्यक्ति के जो कोशिश है, जो ट्राई है, उसको जरूर सहारिएगा। अगर आपको ये सेशन पसंद आप आए कि नहीं, सर ने मेहनत की यार, फर्स्ट जनवरी जहां पे सब लोग घूमने जा रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, किसी का कोई सेशन नहीं हो रहा है, जो भी सर मेहनत कर रहे हैं, और जैसे कि मैंने वादा किया, मैं अपना रिजोल्यूशन भी आप सब लोगों के साथ शेयर जरूर करूंगा। और याद रखिएगा, सेशन अगर सही लग रहा है प्लीज लाइक शेयर जरूर करिएगा, है ना। और अब इसके बाद तीसरी चीज जरूर याद है कि डबल वैलिडिटी है, प्लीज इस कोड का इस्तेमाल करिएगा सारे के सारे लोग, और जितना ज्यादा संभव हो सके, ठीक है, तुरंत के तुरंत महापैक का सब्सक्रिप्शन लीजिए, SSC महापैक, bank महापैक, क्योंकि डबल वैलिडिटी है और प्राइसेस बढ़ने वाली हैं खतरनाक, ठीक है। आज ऑफ है, हॉलिडे है, तो मे बी शायद लेट इवनिंग तक बढ़े, इससे पहले कि प्राइसेस बहुत बढ़ जाए, तुरंत के तुरंत आप महापैक से सब्सक्रिप्शन वगैरह ले लीजिएगा। कोड आपको ये यूज करना ही करना है, वाई वन नाइन फोर, ठीक है। चलिए, तो ये बढ़िया था ना एक, अब नहीं मिली ऐश तो हो गया बैश, ठीक है। अभी आगे और है, देखो, हे भगवान, राजपाल यादव, इस इमेज को कौन भूल सकता है। अगर आप इसको देखेंगे तो देख को क्या लगेगा, यार क्या प्रकांड ज्ञानी व्यक्ति है यार, मान गए, बहुत प्रतिष्ठित, ठीक है, काफी सिविलाइज्ड सभ्य व्यक्ति है। कभी ऐसा लगेगा नहीं ना, देख के लगेगा अरे क्या मूर्खता है यार, क्या मूर्खता है ये, कौन मूर्ख है ये, है ना, इम्बेसाइल, है ना। तो इम्बेसाइल, इम्बेसिल, है ना, imbecile, C I L E, imbecile, imbecile, C I L E को सिली भी पढ़ सकते हो, इम्बेसिली। तो अब अगर हम इसको अलग अलग कर दें, I am सिली, ठीक है, इसको हटा दो, ठीक है ना। तो इम्बेसिली को आप कैसे पढ़ सकते हो, I am सिली, मतलब मैं हूं मूर्ख। तो जो है सिली वो है इम्बेसिली। इम्बेसिली का मतलब क्या हो गया, I am सिली, मतलब मैं हूं मूर्ख, I am सिली। ये नाम इटसेल्फ जो इसकी मीनिंग को सजेस्ट करता है। कहीं अगर इम्बेसाइल का मीनिंग आपको नहीं पता तो ये बहुत बढ़िया सा ट्रिक मैं आपको दे रहा हूं, I am सिली मतलब मैं हूं मूर्ख। अब ये सिली जो है स्पेलिंग, इसकी एग्जैक्ट स्पेलिंग क्या होती है, S I double L Y, लेकिन ट्रिक यहीं से आता है। सी I L E साइल पढ़ सकते हो, सी I L E सीले पढ़ सकते हो, सी I L E सिली भी पढ़ सकते हो आप, सी I L E सिली, तो उसको पढ़ कैसे सकते हो, I am सिली। इम्बेसाइल को अगर आप तोड़ोगे तो क्या तोड़ोगे, I am सिली। अब जब भी आपका दिमाग सामने अगर आप ये वर्ड आया ना इम्बेसाइल, तो आपके दिमाग में हमेशा ये वाला क्रैक करेगा कि सर ने कहा था, संतोष सर ने, I am सिली मतलब मैं मूर्ख हूं। तो इम्बेसाइल का मतलब मूर्ख, सिली। इम्बेसाइल की मीनिंग आपकी क्या हो गई, फुलिश, मूर्ख, जिसको हम लोग बोल सकते हैं I am सिली। ठीक है, समझ में आ रही बात राजपाल यादव?
ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। क्या लिखा हुआ है? कैकोफोनस, कैकोफोनस, और इसका इमेज देखिए क्या लिखा हुआ है, टू लाउड स्पीकर है, टू लाउड है, पूरा एकदम रोना भी आ गया उसके आंख से, पूरा एकदम उसका एक्सप्रेशन देखिए, मतलब शायद उसको बहुत हार्श लग रहा है, अनप्लेजेंट लग रहा है, शायद उसको बहुत कर्कश ये ध्वनि सुनाई दे रही है। तो कैकोफोनस का मतलब होता है कर्कश। कैकोफोनस की मीनिंग क्या होती है? अनप्लेजेंट, बहुत ही कर्कश। अब इसको याद कैसे रखा जाएगा? कैकोफोन, ठीक है, कैकोफोन मतलब जो फोन में, जो फोन करके, जो फोन में करता है काव काव, कैको जो फोन में करता है काव काव, वो आवाज होती है कैकोफोनस। जो आवाज जो फोन में करता है काव काव, ठीक है, कैकोफोनस, इसका मतलब कैकोफोनस, तो फोन में करते हैं काव काव। तो अगर मैं आपको कोई फोन करके काव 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 ऐसे करने लगे, कौवे की आवाज सुनाने लगे, तो क्या हो जाएगा? कैकोफोनस हो जाएगा ना, कैकोफोनी। समझ में आ रही बात? सो कैकोफोनस का मतलब हो गया फोन में करता है काव काव, और काव काव क्या होता है? बहुत ही अनप्लेजेंट होता है। तो फोन में करता है काव काव, तो हो गया कैकोफोनी। ठीक है, Rajpal Yadav great actor, hundred percent true. देखो मैं तो ये मानता हूं दोस्तों कि किसी को रुलाना बड़ा आसान है, किसी को गुस्सा दिलाना बहुत आसान है, लेकिन किसी को हंसाना मुश्किल, और किसी को अपने ऊपर जोक क्रैक करके हंसाना सबसे मुश्किल, क्योंकि इसमें सिर्फ मतलब एक्टिंग नहीं लगती, इसमें ताकत और इसमें बहुत बड़ा डिटर्मिनेशन भी लगता है। आप सोचिए कि आप खुद के शरीर के बनावट को टेढ़ा मेढ़ा करके, खुद के रूप को बिगाड़ करके आप किसी को अगर हंसाते हैं, खुद के रूप को बिगाड़ करके, आप किसी की मिमिक्री करके हंसा रहे हैं दूसरे को, किसी दूसरे की मिमिक्री करके किसी तीसरे को हंसा रहे हैं, मुश्किल है, है ना। लेकिन इससे भी बड़ी मुश्किल बात है कि आप खुद को बिगाड़ करके अगर लोगों को हंसने का एक कारण दे रहे हैं, तो वो सबसे बड़ा काम है इस दुनिया का। मुझे तो ऐसा लगता है सबसे टफ काम भी है, सबसे बड़ा काम भी है। इसलिए हैट्स ऑफ टू भाई सबसे पहले राजू श्रीवास्तव जी, है ना, और उनके साथ जिस तरीके से बहुत सारे लोग भी थे, तो भाई सब लोगों को हैट्स ऑफ यार। किसी को हंसाना, किसी के जबान पे अगर आप दो टुकड़ा खुशी भी अगर आप दे पा रहे हैं ना, तो डायरेक्ट ईश्वर की सेवा करने के समान होता है। और याद रखिएगा जितने भी लोग यहाँ पे हैं, मैं बार बार आज फर्स्ट डे 2023 का मैं बोल दूं, अगर आप किसी के भी एक ड्रॉप आंसू का भी कारण अगर आप बनते हो विलिंगली, जानबूझ करके, अगर आप किसी के भी एक ड्रॉप आंसू का भी, एक बूंद आंसू का भी कारण बनते हैं, तो शायद आपकी आंखों से सैकड़ों आंसू निकल जाएंगे। ये ईश्वर का लॉ है, ये प्रकृति का नियम है दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा। इसलिए जाने अनजाने में, हम तो मतलब मैं क्या बोल सकता हूँ, अनजाने में भी मैं जाने जानबूझकर तो जो भी वो लोग करता है या नहीं करता है, लेकिन अनजाने में भी मैं बोलता हूँ, जान में जानबूझ करके भी या अनजाने में भी कभी भी किसी के आंसुओं का कारण मत बनना।
किसी को हर्ट मत करना, ये दोस्तों बिल्कुल याद रखिएगा, क्योंकि सबका हिसाब वहाँ होता है, सबका हिसाब, इसलिए ध्यान रखिएगा आपके शब्दों से, है ना, कोई हर्ट ना होने पाए और आपकी वजह से कभी किसी का नुकसान ना हो। जब भी प्रार्थना करिए ये जरूर कहिए, ईश्वर सबको सही रखे, मम्मी पापा को दीर्घायु करे और मेरी वजह से किसी का नुकसान ना हो, जाने में या अनजाने में, सब सही होगा देखना। लेकिन तुम लोग सबसे पहला यही होता है कि अरे मैंने जवाब दे दिया सर को, अरे ठीक है। सो कैकोफोनस मतलब जो फोन में करे काव काव, वो कैकोफोनी, ठीक है। फोन में काव काव करने वाला होता है कैकोफोनी, ठीक है। अगला ये देखो क्या लिखा हुआ है, मेगालोमेनिया। क्या लिखा हुआ है? मेगालोमेनिया। अब बगल में तस्वीर किसकी है? भल्लाल देव। बाहुबली मूवी अगर आपने देखी होगी, इसे देख करके क्या लग रहा है? पूरा एकदम गदा लेकर के एकदम पूरा पावर में चूर है ना, सत्ता के लिए एकदम सत्ता, पावर, अथॉरिटी, है ना। तो जिसे रहता है मेगा पावर मिलने का, जिसे रहता है मेगा पावर मिलने का मेनिया मतलब पागलपन, मेनिया मतलब पागलपन, तो जिसे मेगा मेनिया, तो जिसे रहता है क्या रहता है, जिसे रहता है, हाँ, जिसे रहता है मेगा पावर लेने का, मेगा पावर अचीव करने का मेनिया, वो होता है मेगालोमेनिया, ठीक है। जिसे रहता है मेगा पावर अचीव करने का मेनिया, वो होता है मेगालोमेनिया। जैसे कि वहाँ पे भी था सत्ता के लिए चूर, है ना, ताकत के लिए चूर, पावर अथॉरिटी के लिए चूर, तो वो हो गया मेगालोमेनिया, ठीक है। क्लियर? चलिए सेशन बढ़िया लग रहा है, एक बार थम्स अप करते हैं सारे के सारे लोग फटाफट से। ये देखो दिव्या पार्टी जो है पूछ रहे हैं, अखंडा पार्टी करने नहीं गए? कितनी मुश्किल लगी है पता है बनाने में, तो थोड़ा 2023 के जो आप हैं, ये कौन है, ये कौन है, अभी पूछ रहे हैं भूदेव कुमार जी। 28 दिसंबर से नया बैच स्टार्ट हुआ है हम लोगों का, ठीक है। और पहले दो क्लास करो यार, दिमाग खराब हो जाएगा कि सर क्या पढ़ाना है आप इंग्लिश में भी, जबरदस्त, ठीक है। तो आप क्लास करिए, 28 दिसंबर से क्लास आपकी स्टार्ट हुई है, तो जाहिर सी बात 28 दिसंबर से, और ऑल्टरनेट डेज पे हो रही है। मैथ्स रीजनिंग एक दिन, और सॉरी मैथ्स और जीए एक दिन, इंग्लिश और रीजनिंग दूसरे दिन। तो जाहिर सी बात है एक एक सब्जेक्ट की क्लास आई थिंक दो दो क्लास है, सबकी पीडीएफ अपलोड हो चुकी है। तो 28 तारीख से बैच शुरुआत हुआ है bank फाउंडेशन प्रो 2.0। कौन सा? Bank फाउंडेशन प्रो 2.0, ये वाला जो है फटाफट से सारे के सारे लोग ज्वाइन कर लेना, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं।
सैटनिक, क्या लिखा हुआ है? सैटनिक मतलब डेविल, शैतान, है ना। सैटनिक, सैटन से आपको क्या पता चलता है? सैटनिक मतलब शैतान, शैतान, एस ए टी एन, शैतानिक लिखा हुआ है ना। सैटनिक ना पढ़ के एस ए टी ए एन, अगर आप इसे हिंदी में पढ़ेंगे, मान लेते अगर आपको कोई बोला लिखो तो शैतान, तो आप कैसे लिखोगे? एस ए आई टी एन या S H A I T N ऐसे लिखोगे ना। तो इसको भी अगर आप पढ़ो थोड़ा सा ट्रिकी करके, एस ए टी ए एन, शैतान, शैतान लिखा हुआ है ना, शैतानिक, इसका मतलब शैतानिक, जो होता है शैतान की तरह वो होता है सैटानिक, जो होता है शैतान की तरह, पिशाच की तरह, वो होता है सैटानिक। जैसे जो शैतान की तरह सताए वो है सैटानिक, जो शैतान की तरह सताए वो है सैटानिक। ये देखो कालकेय, याद आ रहा है? कालकेय है ना, इसको देखने से शैतान नहीं लग रहा, शैतान के चाचा लग रहे हैं ये, अरे बाप रे। जो शैतान की तरह परेशान करे, जो शैतान की तरह सताए वो है सैतानिक। ठीक है, क्लियर। अगला देखो, एंथ्रलिंग एडजेक्टिव है। ये बगल में एक तस्वीर है, देख करके क्या लग रहा है यार, सोचो ये सिर्फ छोटी सी पिक्चर है, देख करके लग रहा है यार क्या है। तो जो लोग ये मतलब इस सीन को बड़े पर्दे पर देख रहे होंगे, बाहुबली, सोचो कितना जबरदस्त दिखा होगा वो। या फिर जब ये तमन्ना भाटिया, ठीक है, जो है वो मुग्ध होकर के वो पूरा छलांग लगाते हैं वाटरफॉल पे, सोचो वो कितना जबरदस्त वो सीन है, है ना। सो एनथ्रलिंग, थ्रलिंग जो है वो थोड़ा बहुत थ्रिल की तरह बताता है ना, थ्रिल है ना, जो करे मन को थ्रिल वो है एंथ्रलिंग, जो करे मन को थ्रिल वो है एंथ्रलिंग। कोई भी चीज, कोई भी इंसान अगर आपके मन को करता है थ्रिल, आकर्षक, आकर्षित करता है, मुग्ध करता है, तो जो भी चीज आपके मन को करे थ्रिल वो है एंथ्रिलिंग। ठीक है, समझ में आया? ठीक है, अगला सेवियर है ना, सेवियर, सेव हर, सेवियर नाम में लिखा हुआ है सेव हर, ठीक है, सेव हर या सेव आवर, कुछ भी आप लिखें। सेवियर, अगर इसको आप चे-, थोड़ा चेंज करो तो आप क्या लिख सकते हो, सेव आवर, है ना। तो जो करे सेव, क्या लिखा हुआ है, जो सेव करता है वो है सेवियर। यहां पे देखो बाहुबली का सीन है ना, क्या शानदार सीन था वो, एक हाथ में बिल्कुल उत्तराधिकारी को बचाए हुए, सेव करते हुए। तो जो करता है सेव वो है सेवियर, जो करता है सेव वो है सेवियर। ठीक है, क्लियर। रक्षक, प्रोटेक्टर जिसको हम लोग बोल सकते हैं। अगला लिखा हुआ है रेनेगेट, ठीक है, रेनेगेट, रेनेगेट पिक्चर देखो और क्लियर हो जाएगा। एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को पीछे से तलवार घोंप देता है, है ना। फेमस, बहुत ही प्रसिद्ध मूवी का ये सीन है, बाहुबली का। कटप्पा ने बाहुबली को क्यों मारा, है ना। मतलब विश्वासघात, इस सीन को देखने से क्या पता चलता है? विश्वासघाती। तो रेनेगेड का मतलब होता है विश्वासघाती, ठीक है, कटप्पा। अब इसको याद कैसे रखा है? रेनेगेड, गेड जो है यहां से आप थोड़ा ग्रेनेड याद रख सकते हो। रेनेगेड, गेड और ग्रेनेड दोनों में सेम है। जो अपने ही कंट्री में फेंकता है ग्रेनेड वो है रेनेगेड। जो अपने ही कंट्री में फेंकता है ग्रेनेड वो है रेनेगेड। जाहिर सी बात, अपने देश में कौन ग्रेनेड फेंकेगा यार, बम कौन फेंकता है अपने कंट्री में? अपने ही देश में, अपने ही घर में कौन कंट्री, कौन ग्रेनेड फेंकेगा भाई? जो विश्वासघाती होगा, जो, जो क्या होगा, आप लोग क्या बोल सकते हो उसको, जो धोखेबाज होगा, ठीक है, जो गद्दार होगा, वही फेंकेगा अपने ही घर में ग्रेनेड, अपने ही देश में, अपने ही समाज में ग्रेनेड। तो जो अपने ही देश, अपने ही घर में फेंकता है ग्रेनेड वो है रेनेगेड, ठीक है, क्लियर। अगला ब्लास्फेमी। ब्लास्फेमी, देखो यहां पे एक व्यक्ति क्या कर रहा है, शिवलिंग को बिल्कुल हटा उठा के पूरा उसको उठा करके ले जा रहा है, वहां से हटा रहा है उसको। मतलब अगर आप कहीं पे एक शिवलिंग है उसको आप इस तरीके से हटा करके उठा के लेकर के जा रहे हैं, तोड़ फोड़ करके, है ना, तो इसका मतलब क्या हो रहा है कि आप किसी ईश्वरीय चीज को इंसल्ट कर रहे हैं, आप किसी ईश्वरीय चीज को क्या कर रहे हैं, इंसल्ट कर रहे हैं, है ना। तो बाहुबली मूवी में ये पूरा सीन दिखाया गया, इसके ऊपर बहुत ऑब्जेक्शन भी हुआ था कभी, है ना। तो इसको बोलते हैं ब्लास्फेमी, मतलब ईश्वर या किसी पवित्र वस्तु की निंदा करना, ठीक है, ठीक। अब ब्लास्फेमी से, ठीक है, थोड़ा क्या निकल के सामने आएगा, ब्लास्ट निकल के आएगा ना, ब्लास्ट। इसका मतलब जो किसी भी पवित्र चीज को करता है ब्लास्ट, वो है ब्लास्ट, वो है ब्लास्फेमस। जो किसी भी पवित्र चीज को पवित्र, देखो ब्लास्फेम लिखा हुआ है ना, ब्लास्फेम, फेम का मतलब प्रसिद्धि, ठीक है, फेम का मतलब क्या होता है, प्रसिद्धि, ठीक। तो जो किसी भी चीज के फेम को करता है ब्लास्ट, किसी भी चीज के फेम को करता है ब्लास्ट, वो है ब्लास्फेमी। किसी भी चीज के फेम को करता है ब्लास्ट, वो है ब्लास्फेमी, ठीक है। अभिषेक कुमार कह रहे हैं स्टोरी की कमी है बस। <laughs> स्टोरी की कमी है बस। बहुत बढ़िया। आज बाहुबली डे है, अरे यार आज बाहुबली डे नहीं है, लेकिन हाँ आ, ये सोच के क्या था मैंने कि मैक्सिमम जब आपको करवाते था कि एक मूवी का अगर करवाएंगे तो आपको चीजें याद हो जाएंगी बहुत फटाफट से, बहुत फटाफट से। तो जो किसी भी चीज के फेम को करता है ब्लास्ट, वह है ब्लास्फेमस।
कैसे कह सकते हो बाहुबली है केवल? ये देखो शाहरुख खान, क्या है शाहरुख खान को देख करके खून में लथपथ है ना, है ना, खून में लथपथ लथपथ लथपथ, विजयपथ विजयपथ विजयपथ, है ना, याद आ रहा था ना, खून में लथपथ लथपथ लथपथ, विजयपथ विजयपथ। गोरी, जी ओ आर वाई, वैसे इसको क्या पढ़ते हैं मैं इसे लास्ट में बताऊंगा। इसको एक्चुअली पढ़ते हैं गोर, जी ओ आर वाई, गोर, है ना, लेकिन हम इसे गोरी पढ़ेंगे। गोरी, गोरी का मतलब होता है लहूलुहान, ब्लडी, एकदम लहूलुहान। गोरी जो है वो इस वर्ड से किसकी याद आती है? गोरी जब हम बोलते हैं तो स्ट्राइक क्या करता है दिमाग में, कौन सा नाम? मोहम्मद गोरी। गोरी से याद करो मोहम्मद गोरी जिसने लहूलुहान कर दिया था भारत को। गोरी से याद करो मोहम्मद गोरी को जिसने लहूलुहान कर दिया था भारत को, है ना। गोरी से याद करो मोहम्मद गोरी को जिसने लहूलुहान कर दिया था भारत को। तो गोरी का मतलब लहूलुहान, बिल्कुल खून से, ठीक है। अगला, इस पिक्चर में कुछ क्या आपको नजर आ रहा है? पांच उंगलियां सबकी जनरली यूजुअल रहती हैं, लेकिन इनकी देखो सिक्स फिंगर्स हैं, है ना, एक हाथ में सिक्स फिंगर्स है, थोड़ा सा अनयूजुअल है ना। हम लोग वर्ड पढ़ रहे हैं, अरे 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 नहीं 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 नहीं, हम लोग वर्ड पढ़ेंगे, अरे यार नहीं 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 नहीं, गड़बड़ हो गया। ये बहुत ही बढ़िया सा बढ़िया बनाया था यार मैंने इसको, वर्ड चेंज हो गया I think. हाँ बहुत बढ़िया था ये, बढ़िया मैंने बनाया था ऋतिक रोशन वाला। ओहो, हम्म, इसको वैसे इसको हटा देते हैं, ठीक है, ये वाला पढ़ते हैं हम लोग, ठीक है, अभी फिलहाल ये वाला पढ़ते हैं। विदर, क्या लिखा हुआ है? विदर, ठीक है, विदर, विदर का मतलब क्या होता है? डीके, है ना, लूज फ्रेशनेस, मुरझा जा रही हैं पत्तियां, <clears throat> freshness खत्म हो जा रहा है, तो उसको बोलते हैं हम लोग विदर। लीव्स जो है वो विदर हो गई हैं बहुत ज्यादा धूप और गर्मी की वजह से। इसको अगर हम तोड़ें तो क्या आएगा? इसको हम तोड़ करके लिख सकते हैं ना, विद हर लिख सकते हैं ना। लास्ट वर्ड पढ़ेंगे यार, क्योंकि इसके आगे जो है वो और भी सेशंस होंगे, ठीक है। और ये सेशन थोड़ा सा लेट से शुरुआत हो गई क्योंकि वो आरआरबी का रिजल्ट स्टार्ट जो है वो आया, तो उसके लिए काफ़ी थोड़े से सेशंस आ गए, है ना। तो विदर का मतलब मुरझा जाना, धीरे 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 समाप्त हो जाना, धीरे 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 क्षीण हो जाना, कम हो जाना, है ना, वो होता है विदर। विदर को अगर आप तोड़ोगे तो आएगा विद हर, ठीक है। If you are, if you are with her your money will wither. <laughs> If you are with her your money will wither, ठीक है। If you are with her your money will wither, याद रखना भाई, ठीक है। एकदम 2023 का resolution, if you are with her your money will wither. अगर तुम रहोगे उसके साथ तो तुम्हारे सारे के सारे पैसे विदर हो जाएंगे, बिल्कुल डीके हो जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, ठीक है, शेष हो जाएंगे, उसको बोलते हैं हम लोग wither. If you are with her your money will wither, ठीक है। बस आज हम लोग इतना करते हैं, ठीक। कोशिश हमने की थी, देखो और भी है, आप देख सकते हो, और भी बहुत सारे वर्ड्स मैंने यहाँ पे बनाए थे, ठीक है, काफी वर्ड्स हम लोगों ने यहाँ पे बनाए हैं, तो बट हम लोग आज अभी इतना ही करेंगे। पीडीएफ में आपको चीजें मिल तो जाएंगी सारी की सारी, बट जिनका भी आरआरबी में सिलेक्शन नहीं हो पाया, मैं बार बार आप सब लोगों से ये कह रहा हूं कि प्लीज आप लोग निराश मत होइएगा, क्योंकि निराश होकर के बैठने का वक्त नहीं है ये, ये दोस्तों ध्यान रखना है ना, निराश होकर के बैठने का वक्त नहीं है। मैं फिर से आप सब लोगों को यही चीज दोहरा रहा हूं, आप सब लोगों को <clears throat> कि निराश होकर के बैठना जो है ना, बहुत आसान सी बात है, ठीक है। इस दुनिया में सबसे आसान काम अगर कुछ है तो वो है निराश होकर के चुपचाप बैठ जाना, ये सोच करके कि ये काम मेरे से नहीं हो सकता। सबसे मुश्किल ये है फिर से उठ खड़े होकर के उस काम को पूरा करने के लिए दुगनी मेहनत, दुगनी उत्साह, दुगनी ऊर्जा के साथ स्टार्ट करना। लोग आपका पैर खींचेंगे, लेकिन याद रखिएगा हर चीज में पॉजिटिव रहिए। अगर कोई आपका पैर खींच रहा है तो इसका मतलब ये कि वो आपसे ऊपर नहीं है, वो ऑलरेडी आपसे नीचे है। तो जो आपसे नीचे है वो आपको गिराने की कोशिश करेंगे, लेकिन आपको दुगने उत्साह के साथ आगे बढ़ते रहना है। ऑल द बेस्ट, है ना। तो याद रखिएगा, तीन बेहतरीन सलाह, सोचना नहीं है, ओवर थिंकिंग नहीं करना है, शुरुआत करनी है फटाफट से, और शुरुआत कर चुके हैं। मेरी क्लास रोज आप यहाँ पे अगर हम देखें तो हर दिन सुबह आठ बजे और ग्यारह बजे आपको हर दिन जुड़ना है मेरे साथ। कल सुबह आठ बजे आप सब लोग मेरे साथ जरूर जुड़ेंगे सुबह आठ बजे, ताकि आपकी vocab, आपका idiom and phrase, phrasal verb, ये वाला जो पूरा पार्ट है, रीडिंग वाला जो पूरा पार्ट है, इंग्लिश वाला जो पार्ट है वो इंप्रूव हो। तो सुबह आठ बजे आप सब लोग मेरे साथ जुड़ेंगे Adda247 के यूट्यूब चैनल पे। और ध्यान रखिएगा दोस्तों, डबल वैलिडिटी है तो फटाफट से इसका फायदा उठाइएगा, है ना।
Six plus six months validity, twelve plus twelve months validity, ठीक है। और मैं हमेशा से सजेस्ट आपको bank महापैक विद बुक किट करता हूं, क्योंकि इन दोनों में सिर्फ यही अंतर है कि bank महापैक विद बुक किट में आपको किताबें भी मिल जाएंगी, प्लस उसके साथ साथ आपको सारे फाउंडेशन प्रो बैचेस मिलेंगे जो सिंपल bank महापैक में नहीं है, है ना। bank महापैक प्लस उनके लिए है जो SEBI grade B, RBI grade B, NABARD, SIDBI, SO, इनके साथ साथ पीओएन क्लर्क के भी एग्जाम देना चाहते हो तो उनको bank महापैक प्लस लेना पड़ेगा, ध्यान रखिएगा। और सबसे इंपॉर्टेंट, प्राइस राइज बहुत जबरदस्त हो जाएंगी, याद रखिएगा। इससे पहले तुरंत के तुरंत आप डबल वैलिडिटी चल रही है, डबल वैलिडिटी चल रही है, ये मेन चीज है, इसका फायदा उठाइए। और आप इंडिविजुअल बैचेस भी ले सकते हैं। ये देखो प्रो 2.0 बैच है, यही बैच आप लोग कुछ बच्चे पूछ रहे थे कि सर फ्रेश 2023 प्रिपरेशन के लिए कोई बैच स्टार्ट है कि नहीं, यहाँ ये बैच स्टार्ट है, 28 दिसंबर से शुरुआत हो गया। अचीवर्स का बैच, एसबीआई क्लर्क मेंस का बैच, ये हमारा कल से शुरुआत हो रहा है। और जहां तक हम एक्सपेक्ट करते हैं ये आने वाले 2 से 3 दिनों में एसबीआई क्लर्क प्री का जो रिजल्ट भी आ जाएगा। तो ये मेंस का बैच एसबीआई क्लर्क का, ये कल से शुरुआत हो रही है, ताबड़तोड़ तरीके से इस बैच को ज्वाइन करिएगा इंडिविजुअली। ये आरबीआई असिस्टेंट का बैच जो 4 जनवरी से शुरू हो रहा है, तो जिनका जो टारगेट है फटाफट से ये रहा कोड आपको इस्तेमाल करना है वाई वन नाइन फोर, और तुरंत के तुरंत अपने जो है वो ड्रीम्स को चेज करने के पीछे शुरुआत कर देनी है। और ये सारी चीज एक साथ जगह चाहिए तो bank महापैक विद बुक किट आप ले सकते हैं, bank महापैक प्लस ले सकते हैं, bank महापैक ले सकते हैं, आपके जो है वो रिक्वायरमेंट, आपके आवश्यकताओं के अनुसार। कोड आपको यही लगाना है वाई वन नाइन फोर। और अगर आप ये चाह रहे हैं कि सर केवल बुक्स हम यहाँ पे परचेज करें, क्योंकि जिनके पास bank महापैक है, जब स्टार्ट कर रहे हो प्रिपरेशन तो पूरी तैयारी के साथ स्टार्ट करो, और आपकी तैयारी में सिर्फ एक कमी होगी अगर आपके पास बुक्स नहीं होंगे, क्योंकि बहुत ज्यादा क्वेश्चंस आप सॉल्व नहीं कर पाओगे। और अगर आपके पास बुक्स होंगी जिसमें 2022 के भी मॉडल पेपर, मॉक पेपर वो सारे होंगे, तो आपको ट्रेंड, पैटर्न ये सब पता चलेगा, टॉपिक वाइज चलते जाएंगे। तो बुक्स के लिए एस कोड आप लगा सकते हैं वाई वन नाइन फोर एस, ठीक है। बस आज का सेशन सिर्फ इतना ही है, उम्मीद आपको पसंद आएगा। प्लीज लाइक एंड शेयर जरूर करिएगा, सारे लोग लाइक करके ही जाना और शेयर जरूर करिएगा दोस्तों, ध्यान रखिएगा। कल सुबह मुलाकात होगी आप सब लोगों से 8 बजे, और एक नई उम्मीद, एक नई जोश, एक नए रेजोल्यूशंस के साथ। याद रखना है आपका जोश, आपकी तैयारी कितनी है, ठीक है, ये डिपेंड करेगा कि आप उस पर्टिकुलर टाइम पे मेरे साथ जुड़ते हैं या फिर नहीं, ठीक है। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, God bless every one of you. जितनी जो भी मैंने कहा, कोई भी कहा सुनी, माफ। 2022 में 2023 को फिर शुरुआत करते हैं। Thank you.